कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत कलेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको वामन एकादशी, जयंती एकादशी और परिवर्तनी एकादशी की उपाय बता रहा हूँ, महिमा बता रहा हूँ। यह तीनों नाम एक ही एकादशी के हैं, जिसे परिवर्तनी एकादशी कहते हैं। एक दिन भगवान विष्णु करवट लेते हैं, क्षीर सागर में भगवान विष्णु करवट लेते हैं। इसी दिन भगवान विष्णु ने राजा बलि को छला था, यानी राजा बलि से तीन पग भूमि का दान मांगा था। राजा बलि ने तुच्छ सी भेंट से समझ करके भगवान को यह दान कर दी। शुक्राचार्य ने मना किया, लेकिन राजा बलि भगवान विष्णु के भक्त थे तो उन्होंने दान किया। और इस दिन भगवान को स्नान वगैरह कराने के बाद में चंदन का टीका आप लगाएँगे, भगवान को वस्त्र पहनाएँगे। वस्त्र पहनाने के बाद में भगवान के सामने मक्खन मिश्री का भोग रखेंगे, केले का भोग रखेंगे, तुलसी पत्र रखेंगे। भगवान के सामने हाथ जोड़ करके प्रार्थना करेंगे और पाँच काजू और पाँच बादाम भगवान के सामने आपको रखने हैं पुत्र की इच्छा बोल करके। भगवान के सामने तुलसी पत्र समर्पित करेंगे, भगवान के सामने आपको दीपक जलाना है और अपनी प्रार्थना बोलनी है। पति पत्नी मिलकर के भगवान के सामने प्रार्थना बोलेंगे कि प्रभु हमें पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद दीजिए, हमें धन प्राप्ति का आशीर्वाद दीजिए। ऐसा आपको भगवान के सामने बोलना है। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत कलेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। देवकी सुत गोविंदम वासुदेवम जगतपते देहि में तनम कृष्णम त्वामहम शरणगत है। इस प्रकार से भगवान के सामने आपको प्रार्थना बोलनी है और भगवान से प्रार्थना करनी है तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। फिर कथा का श्रवण करें और भगवान के सामने जो प्रसाद आपने चढ़ाया है वह प्रसाद आपको खा लेना है, वह प्रसाद आपको खा लेना है। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन गौ माता की पूजा जरूर करें। गौ माता को आप फल खिला करके जरूर आएं और गौ माता को एक वस्त्र भी उड़ा करके आएं। इससे मनोकामना पूरी होती है। जीवन में आ रही सारी व्याधाएं, सारी परेशानियां, सारे दुख दूर हो जाते हैं। भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। एक दीपक तुलसी माता के सामने भी आपको इस दिन जलाना है। तुलसी माता के सामने एक दीपक आप जरूर जलाएंगे। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियां हैं इस दिन बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली और शुभ रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। भगवान की कृपा से किस्मत बदलेगी और आपकी मनोकामना पूरी होगी। यह उपाय आपको जरूर करने हैं। दोस्तों, जब हम उपाय करते हैं तो किस्मत बदलती है और भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाते हैं। तो भगवान के सामने रखा हुआ प्रसाद केले का और काजू बादाम।